नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो आज से हम लोग INDIAN POLITY का क्लास जो है स्टार्ट करेंगे। और इसके पहले देखिए जो भी सब्जेक्ट हमने कंप्लीट किया हुआ है, जैसे कि ECONOMICS का, BIOLOGY का, CHEMISTRY का और GEOGRAPHY का, तो इन सभी का जो है पूरा कंप्लीट वीडियो जो है हमने बना दिया है। और आपको देखिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा उन सारे playlists का, playlists भी हमने अलग से बना दिया है, तो आप लोग जो है वहाँ से जाके सारे वीडियोज़ को देख सकते हैं। और इनका देखिए Pdf भी हमने ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया है, सारे सब्जेक्ट का जो भी हमने अभी तक पढ़ाया हुआ है, तो इनका complete Pdf भी आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप लोग बाई कर सकते हैं और आप लोग स्टडी करते रहिए। रिमेनिंग के जो और भी आपके जो सब्जेक्ट्स अभी बचे हुए हैं जनरल स्टडीज़ के, जैसे कि आपका हिस्ट्री हो गया और जनरल साइंस से आपका जैसे कि अभी Physics का बचा हुआ है, तो वो भी हम इसको कवर करते चलेंगे साथ में आपका। और इसके अलावा साथ में क्वेश्चन सीरीज भी हम आपका कराएंगे। तो इस तरीके से आपका जनरल स्टडी का जो पोर्शन है, जो कि SSC JE exam के लिए और बाकी जो भी एसएससी में पूछे जाते हैं, तो वो आपका पूरा कंप्लीट तैयारी हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का लेक्चर। तो आज जो है हम लोग INDIAN CONSTITUTION का इवोल्यूशन देखेंगे कि किस तरीके से जो है हमारा CONSTITUTION जो है फ्रेम किया गया था और इसके पहले कौन से लीडर्स ने कितना अपना जैसे योगदान दिया था CONSTITUTION को फ्रेमिंग करने में, तो ये सारा कुछ हम लोग देखेंगे। तो देखिए जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हमारा जो देश था तो 1947 से पहले यहाँ पे अंग्रेज़ों का राज हुआ करता था। तो पहले क्या था कि हमारा ना तो कोई अपना CONSTITUTION था, ना तो कोई अपना राज था। तो ये सारे जैसे कि ये सब मोशंस थे, बहुत सारे लीडर्स थे यहाँ पे जो कि इन्होंने आंदोलन चलाया था कि जैसे भारत को आज़ाद करने के लिए और जैसे अपना खुद का ही CONSTITUTION होना चाहिए, कोई बाहर का कोई सरकार जो है हमारे ऊपर राज ना करे। तो इसके लिए जो है बहुत सारे डिमांड ये पहले ही उठना शुरू हो गए थे। तो जैसे कि आप जानते हैं कि महात्मा गांधी जी 1915 में इंडिया आए हुए थे, तो उनके आने के बाद, उनके आने के बाद से ही जो है कि हमारा खुद का संविधान होना चाहिए और अलग जैसे कि हम अपने आज़ाद हो जाए, तो ये डिमांड उठना शुरू हो गई थी। और सबसे पहले महात्मा गांधी जी ने ही 1920 में ये डिमांड की थी कि इंडिया जो है सॉवरेन होना चाहिए, यानी कि इसके, इसका खुद का ही CONSTITUTION होना चाहिए, कोई दूसरा देश जो है इसके ऊपर राज ना करे। तो ये सारे बहुत सारे जो है मूवमेंट इस तरीके से चलते रहे छोटे-छोटे हर स्तर पे। तो सबसे पहले देखिए जैसे कि CONSTITUTION है, तो CONSTITUTION बनाने के लिए सबसे पहले उसके लिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली होना चाहिए और उसमें जो है मेंबर्स होने चाहिए जो कि इसको फ्रेमिंग करेंगे। तो इस तरीके से आइडिया ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का, यानी कि जैसे इंडिया का खुद का CONSTITUTION होना चाहिए, तो उसके लिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिमांड की गई थी। तो ये जो है CONSTITUTION बनाने के लिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का जो आइडिया था, तो ये सबसे पहले ये फॉरवर्ड किया गया था communist leader M N Roy के द्वारा। तो ये चीज़ जो है आपको क्वेश्चन बार-बार पूछा जाता है। तो यहाँ पे हम लोग सीरीज ऑफ इवेंट देखते चलेंगे कि किस तरीके से जो है अपना CONSTITUTION जो है वो फ्रेमिंग में मतलब कि बना और उसके बाद जो है इनटू फोर्स में आया। तो सबसे पहले यहाँ पे एम एन रॉय जी थे कि जिन्होंने ये आइडिया दिया था कि इंडिया का खुद का कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली होगा, यानी खुद असेंबली, और उसके अंदर में जो भी मेंबर्स होंगे तो वो सारे के सारे इंडियंस ही होंगे, ना कि कोई ब्रिटिशर्स होंगे यहाँ पे। और उसमें जो है जितने भी लीडर्स होंगे तो बहुत सारे कम्युनिटीज से बहुत सारे जो भी मतलब कि लीडर्स हैं उन सारे मेंबर्स होंगे उसके अंदर में। तो पहला मोशन जो था ये अपना जैसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली होना चाहिए एम एन रॉय के द्वारा ये मूव किया गया था। अब उसके बाद देखिए 1935 में इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का जैसे डिमांड के लिए इसको ऑफिशियली जो है डिमांड किया ब्रिटिशर्स से। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने तो देखिए जैसे कि 1935 में इंडियन नेशनल कांग्रेस कहने के बाद से जो है तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इसको अगस्त ऑफर में जाके 1940 में अगस्त ऑफर आया था 1940 में, इसको जाके स्वीकार कर लेता है कि हाँ जैसे इंडिया का खुद का मतलब कि जैसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली होगा जिसमें कि वो अपना CONSTITUTION बना सकते हैं। तो इन्होंने जो अगस्त ऑफर में डिमांड, अगस्त ऑफर में इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया था, लेकिन ये जो फेलियर हो चुका था कुछ रीजंस के चलते। फिर फिर देखिए क्रिप्स मिशन प्लान आता है 1942 में, जिसमें कि उन्होंने कुछ ड्राफ्ट प्रपोजल रखा था कि जैसे इंडियंस का अलग से कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली उनका होगा, अलग से CONSTITUTION बनाया जाएगा। तो ये तब हुआ कि जब पहले इंडियंस पार्टिसिपेट करे वार में, उसके बाद जो है उनको ये सारा चीज़ कर दिया जाएगा। लेकिन महात्मा गांधी जी ने इसको अवसर देखा यहाँ पे और इन्होंने ये बोला कि इंडियंस वार में पार्टिसिपेट वो करते हैं या नहीं करते हैं उससे पहले जो है आप हमें आज़ादी दो, तब जाके इंडियंस पार्टिसिपेट करेंगे, पहले इससे क्वेश्चन ही नहीं बनता है कि यहाँ पे पार्टिसिपेट करें। तो इसके चलते देखिए क्या होता है कि जो मुस्लिम लीग थे उस समय, मुस्लिम लीग जैसे कि दो पार्टी थे इंडियंस में, इंडियन में दो प्रमुख पार्टी थी, एक इंडियन नेशनल कांग्रेस और दूसरा था मुस्लिम लीग। तो मुस्लिम लीग जो है इसमें अलग से एक इंडिपेंडेंट नेशंस क्रिएट करने की मांग की गई थी, यानी कि इंडिया का वो डिवीजन चाहते थे। तो इसके चलते जो है जो क्रिप्स मिशन प्लान था तो ये फेलियर हो चुका था और महात्मा गांधी जी ने इसको पोस्ट डेट चेक करते हुए भी रिजेक्ट कर दिया था। फिर देखिए क्या होता है कि मूवमेंट और भी स्ट्रॉन्ग हो जाता है अपना फ्रीडम स्ट्रगल के लिए, जिसमें कि बहुत जगह जो है बहुत सारे आंदोलन हुए, जिसमें कि ब्रिटिशर्स ने बहुत ही ब्रूटली इसको क्रश किया और इसके चलते जितने भी प्रोमिनेंट लीडर्स थे तो वो सारे लगभग जो है जेल में बंद हो चुके थे। और महात्मा गांधी जी को जैसे फिर बाद में रिलीज़ किया जाता है हेल्थ ग्राउंड के बेसिस पे। फिर फाइनली देखिए क्या होता है कि जैसे कैबिनेट मिशन प्लान आता है, जिसके तहत जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का निर्माण होने के लिए बात शुरू हो गई। तो अब देखिए जैसे जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली आई, यहाँ बनी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली आई कैबिनेट मिशन प्लान के तहत जो है, तो ये बहुत सारे लोगों के द्वारा ये तुरंत एक्सेप्ट कर लिया गया था। जैसे इंडियन नेशनल कांग्रेस है, इसको तुरंत एक्सेप्ट कर लिया था, क्योंकि इसमें प्रपोजल रखे थे ब्रिटिशर्स ने कि जैसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का फॉर्मेशन किया जाएगा जिसमें कि सारे के सारे लोग केवल इंडियंस ही रहेंगे। तो ये जो है जो प्रपोजल था तुरंत एक्सेप्ट कर लिया गया था। लेकिन मुस्लिम लीग ने इसको एक्सेप्ट नहीं किया। वो बोले कि आप इंडियंस के लिए अलग से कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का निर्माण करना चाहते हैं, लेकिन पाकिस्तान का क्या होगा, पाकिस्तान के लिए जो इन्होंने डिमांड रखी थी कि उसका क्या होगा, आप उसके लिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का निर्माण कब करेंगे। तो इसके चलते जो है जो मुस्लिम लीग थी इसमें इसमें जो है उन्होंने शामिल नहीं हुआ, इसको इसमें पार्टिसिपेट नहीं किए और इसको रिजेक्ट कर दिया। फिर देखिए किसी तरीके से जैसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का फॉर्मेशन होता है और इसका जब फर्स्ट मीटिंग होती है तो उसमें देखिए जो फर्स्ट इसके जो इंटरिम प्रेसिडेंट थे तो वो बनाया गया था डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को बनाया गया था। तो पहला जो मीटिंग हुआ था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का तो वो 9 दिसंबर 1946 को पहली मीटिंग हुई थी। तो ये देखिए इंटरिम प्रेसिडेंट है, यानी कि इनको सम्मान देने के लिए कुछ समय के लिए टेम्प्रेरी बेसिस पे प्रेसिडेंट बनाया गया था डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, वो भी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का, क्योंकि ये जो क्योंकि सच्चिदानंद सिन्हा जी थे तो ये बहुत ही मतलब कि सीनियर मोस्ट लीडर थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, तो इसलिए इनको इंटरिम प्रेसिडेंट बनाया गया था। और फिर उसके बाद लेटर ऑन उसके बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के प्रेसिडेंट, मतलब कि जब से वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी थी और उसके बाद से अंत तक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ही थे इसके। अब देखिए यहाँ पे टर्म आपका प्रेसिडेंट का आ रहा है, तो प्रेसिडेंट जो टर्म है तो ये इंडिया का प्रेसिडेंट नहीं, ये केवल कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का प्रेसिडेंट है। इंडिया का प्रेसिडेंट जो है तो ये 1950 के बाद से आता है, जो फर्स्ट प्रेसिडेंट है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इंडिया के, और ये पहले इसके पहले थे ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का। तो आपको यहाँ पे दोनों में डिफरेंस करना है। क्वेश्चन आपका देखिए थोड़ा सा घुमा फिरा के आपसे पूछा जा सकता है। फिर देखिए जैसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का जैसे सेटअप होता है नवंबर 1946 में, और ये कैबिनेट मिशन प्लान के तहत हुआ था, जिसमें कि जो टोटल मेंबर थे इसके कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के 389 मेंबर्स थे, जिसमें कि 292 जो थे वो ब्रिटिश प्रोविंस से थे और चार थे इसमें चीफ कमिश्नरी थे जो कमिश्नरी एरिया से थे, और 93 थे प्रिंसली स्टेट से थे। तो इस तरीके से देखिए जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का जो फॉर्मेशन हुआ था और इसमें जो मीटिंग होना शुरू हुई थी, तो स्टार्टिंग में मुस्लिम लीग ने पार्टिसिपेट नहीं किया था और इसके चलते वो एजिटेशन पे चले गए और बहुत जगह पे दंगा हो गया। तो दंगा होने के चलते क्या होता है कि दोनों तरफ के लोग, जो हिंदू और मुस्लिम के लोग जो थे, बहुत लोग मरे थे इसमें। तो महात्मा गांधी जी इससे जो बहुत दुखी हुए और उन्होंने बहुत ही हेवी हार्ट के साथ उन्होंने ये कह दिया कि जैसे इसके बजाय, माने कि मरने के बजाय अच्छा है कि जो हम लोग डिवीजन हो जाए देश का। तो वो जो है हेवी हार्ट के साथ जो है डिवीजन का प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया। हालांकि इसके पहले जो है डिवीजन का ना तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा स्वीकार किया गया था, ना तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के द्वारा स्वीकार किया गया था, और ना ही जो ब्रिटिशर्स थे जो फॉर्मेशन किए थे इन्होंने, जो कि कैबिनेट मिशन प्लान जो आया था, तो वो भी इन्होंने जो है एक्सेप्ट नहीं किया था। लेकिन इतने दंगे हो रहे थे, इसके चलते जो है एक्सेप्ट कर लिया गया था प्रपोजल, यानी कि डिवीजन करने का। और जब देखिए डिवीजन होता है, डिवीजन करने के बाद जो है पास हो गई कि जैसे डिवीजन कर दिया जाएगा इंडिया का दो नेशन में, यानी कि इंडिया और पाकिस्तान का, तो फिर मुस्लिम लीग इसमें पार्टिसिपेट करना शुरू कर दिया। इसके अलावा जो और भी जो थे, जो भी नॉमिनेटेड मेंबर्स थे, जो कि इसमें इन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया था इस शुरुआत में, तो वो भी पार्टिसिपेट इसमें करना शुरू कर दिए। तो फिर देखिए फाइनली आगे प्रोसेस चलता रहा। तो उसके बाद फिर देखिए जवाहरलाल नेहरू जी ने दिसंबर थर्टी नाइनटीन फोर्टी सिक्स को इन्होंने जो है एक हिस्टोरिक मूवमेंट जो है जज इन्होंने हिस्टोरिक मूवमेंट पास किया जो कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का। तो इन्होंने जो है ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन असेंबली में पास किया। तो ये चीज़ ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन ये होता है कि जैसे हम जो CONSTITUTION बना रहे हैं तो उसका ऑब्जेक्टिव क्या होगा, यानी कि उसका प्रपोजल क्या होगा। क्योंकि देखिए इंडियंस ने बहुत ही सफरिंग्स झेला था, जो क्योंकि ब्रिटिशर्स ने हमारे बहुत सारे लोग राज किया था, तो बहुत ही जैसे इंडियंस क्या है कि उनका अधिकार छीन लिया गया था, उनके पास राइट्स नहीं थे, उनके पास जो भी अधिकार होने चाहिए वो चीज़ नहीं थे। तो इसीलिए ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का इसमें यही प्रपोजल था कि हम जो CONSTITUTION बना रहे हैं तो उसका ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए कि जैसे इंडियंस का राइट अगर देंगे उनको हम तो किस तरीके से होना चाहिए, उनका किस तरीके से सम्मान होना चाहिए। तो यही सारा चीज़ जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में थे, यही सारी बात थी। और यही देखिए जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है, जो आप प्रियम्बल आज देखते हैं तो वो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन ही है बेसिकली एक तरीके से। तो इस तरीके से देखिए इंडिया को जो है एक independent sovereign union of state बनाया जाता है उसके बाद। फिर देखिए जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली था तो इसमें जो है बहुत सारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ कमिटीज़ थे कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेमिंग करने के लिए, क्योंकि हम जो इतना बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन जो बनाने जा रहे हैं तो उसमें तो एक जैसे एक लोग से तो पॉसिबल है नहीं, या फिर कुछ फ्यू मेंबर से तो पॉसिबल है नहीं, तो उसके लिए बहुत सारे कमिटीज इसमें बनाए गए थे। तो उसमें देखिए जो भी इंपॉर्टेंट जो कमिटीज़ थे और उनके जो चेयरमैन थे यानी कि जो हेड थे उसके, तो वो कौन कौन से थे, तो ये आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है। तो इसमें देखिए जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कमेटी था जिसके चेयरमैन थे तो वो है ड्राफ्टिंग कमेटी कॉन्स्टिट्यूशन का। तो ये थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर, तो ये थे चेयरमैन थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर को। तो इन्हीं को देखिए बोला जाता है फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी बोला जाता है। तो ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन कौन थे, तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है जो कि हर एक एग्जाम में लगभग ये पूछा ही जाता है। यहाँ पे देखिए ड्राफ्टिंग का मतलब होता है कि हमारा जो ढांचा कैसा होना चाहिए कॉन्स्टिट्यूशन का, तो इसके ये इस इस कमेटी के ये चेयरमैन थे। फिर उसके बाद अगला देखिए रूल्स एंड प्रोसीजर कमेटी है, तो इसके जो चेयरमैन थे तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। फिर अगला देखिए है कमेटी और नेशनल फ्लैग, इसके चेयरमैन थे जे बी कृपलानी। फिर अगला देखिए प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी, तो इसके चेयरमैन जो थे तो सरदार पटेल जी थे। फिर अगला देखिए यूनियन कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी, तो इसके जो चेयरमैन थे तो वो जवाहरलाल नेहरू जी थे। फिर अगला देखिए committee on fundamental rights and minorities के लिए, तो इसके सरदार पटेल जी थे। तो इस तरीके से देखिए जो भी इंपॉर्टेंट कमिटीज़ है और उसके जो भी चेयरमैन है तो ये आप लोग याद रखना। अब देखिए कॉन्स्टिट्यूशन जो हमारा था तो ये बनने में बहुत बहुत लंबा टाइम लगा था इसमें। तो फाइनल रीडिंग जो ड्राफ्टिंग का जो कंप्लीट हुआ था तो वो नवंबर 26 1949 को जाकर इस दिन जो है पूरा फाइनल रीडिंग हुआ था, यानी कि इस दिन जो है जो लिखा जोखा जो भी करना था तो वो कंप्लीट हुआ था इस दिन जाके, और इस दिन जो है डिक्लेयर कर दिया गया था कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन जो है तो वो पास हो चुका है। लेकिन ये जो है पूरी तरीके से फाइनल जो ऑपरेशन में आता है, यानी कि इस दिन 26 जनवरी 1950 को ये फुल ऑपरेशन में आता है कि इस दिन से जो है हमारा जो कंट्री है वो अब रिपब्लिक हो चुका है, और इसी दिन हम लोग रिपब्लिक डे सेलिब्रेट करते हैं एवरी ईयर। तो आप लोग जानते हैं कि 26 जनवरी को हम लोग अपना गणतंत्र दिवस मनाते हैं हम लोग, क्योंकि इसी दिन अपना जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो फुल ऑपरेशन में आया हुआ था। यानी कि जो भी कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन किए गए थे, जो भी राइट्स इंडियंस को उसमें दिए गए थे क्या क्या होना चाहिए, तो ये उस दिन से जो है मतलब कि इंडियंस को मिलना शुरू हो गया। अब उसी दिन के बाद से टर्म जो प्रेसिडेंट था इंडियन प्रेसिडेंट का, तो वो इसका भी पोस्ट क्रिएट किया गया था। तो उसके जो फर्स्ट प्रेसिडेंट थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इंडियंस के, यहाँ पे इसके पहले वो क्या थे, वो मतलब कि वो थे कि वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, और टेम्पररी बेसिस पे शुरुआत में जो बनाया गया था तो वो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को बनाया गया था। तो ये सारे क्वेश्चन आप लोग याद रखना।
और देखिए CONSTITUTION को फ्रेम करने के लिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने एक बहुत ही लंबा समय लिया था, जिसमें कि जो टाइम ड्यूरेशन है वो दो इयर्स इलेवन मंथ और एटीन डेज का टाइम लग गया था। तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है, तो ये आप लोग इसको याद रखना। और देखिए जब ओरिजिनली जो CONSTITUTION जब बनी थी तो उसमें जो है ओनली ट्वेंटी टू पार्ट्स थे, 395 आर्टिकल्स थे और 8 शेड्यूल्स थे। लेकिन अभी प्रेजेंटली देखा जाए अभी करंट के सिचुएशन में तो अभी जो है 448 आर्टिकल से भी ज़्यादा बहुत सारे आर्टिकल्स है। इसके अलावा जो पहले 22 पार्ट्स थे तो अभी करंट में इसके 25 पार्ट्स है और अभी जो है टोटल 12 शेड्यूल्स है INDIAN CONSTITUTION में। तो ये सारा फैक्ट जो है आप लोग याद रखना। अब आइए हम लोग यहाँ पे क्वेश्चंस करते हैं जो कि आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। यहाँ पे हम लोग जो है केवल इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ही देखेंगे जो भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेटेड है, नहीं तो इसके पहले और भी बहुत सारे जो, जो इंपॉर्टेंट जो प्रोसेस थे इसके अंदर में CONSTITUTION को फ्रेम करने के लिए, तो वो सारा चीज़ उतना आपका काम, काम से रिलेटेड नहीं है। तो हम लोग वही चीज़ देखेंगे जो इरिलेवेंट रहेगा। तो क्वेश्चन देखिए आपका यहाँ पे पहला है कि who was not a member of constituent assembly. तो देखिए जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो बनाई गई थी तो उसमें जैसे बहुत सारे मेंबर्स थे, लेकिन उनमें से कौन से इस ऑन जो ऑप्शन आपका दिया हुआ इसमें से नहीं थे। तो इसमें ऑप्शन में आपका दिया हुआ महात्मा गांधी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सरदार पटेल और जी वी मावलंकर। तो इसका देखिए राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा महात्मा गांधी। तो महात्मा गांधी जी ने इसमें जैसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का जब फॉर्मेशन हुई थी तो उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट होने के लिए अस्वीकार कर दिया था। इन्होंने जो चूज ही कर लिया था कि ये जो है कोई भी किसी भी टाइप का गवर्नमेंट के जो बनाने में ये हिस्सा नहीं लेंगे। और जैसे इंडियंस की तरफ से जैसे महात्मा गांधी है जो कि इनको बोला जाता है फादर ऑफ द नेशन, और पाकिस्तान के भी जो फादर ऑफ नेशन है उनके जैसे उनको बोला जाता है फॉर्मिंग फोर फादर बोला जाता है उनको, यानी कि पाकिस्तान का, तो वो है डॉक्टर मोहम्मद अली जिन्ना। तो ये दोनों जो है पार्टिसिपेट नहीं किए थे इसमें कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में। तो ये दोनों आप लोग याद रखना, ये दोनों प्रमुख लीडर थे, प्रोमिनेंट लीडर थे दोनों की तरफ से। तो आपसे क्वेश्चन में अगर उसका भी पूछा जाएगा, उसका भी ऑप्शन दिया रहेगा, महात्मा गांधी का नहीं दिया रहेगा, तो आप लोग उसको भी मार्क कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें देखिए जो दिया आपका डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं, तो ये तो जैसे कि इसके प्रेसिडेंट थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, इनको बनाया गया था। और सरदार पटेल है तो इसका भी आपने देखा था कि ये भी एक कमेटी के हेड थे, और जी वी मावलंकर जी को भी इनको भी हेड बनाया गया था। तो यहाँ पे देखिए लिस्ट में आपका और भी दिया हुआ है कि जैसे कौन-कौन से मेजर कमेटी थे, मतलब कि जो कमेटी और उनके कौन-कौन चेयरमैन थे, तो आप लोग इसको और भी याद कर लेना क्योंकि इसमें से भी क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। जैसे ड्राफ्टिंग कमेटी के जो चेयरमैन थे तो वो डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे, और वहीं पे जो यूनियन पावर कमेटी के जो चेयरमैन थे तो वो जवाहरलाल नेहरू जी थे। और उसी तरीके से फिर देखिए यूनियन CONSTITUTION कमेटी के हेड भी थे जवाहरलाल नेहरू, और प्रोविंशियल CONSTITUTION कमेटी के हेड थे इसमें वल्लभ भाई पटेल जी थे। और वहीं फिर देखिए अगला है कि advisory committee on fundamental rights and minorities के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे।
और फिर अगला देखिए कि रूल्स है प्रोसीजर कमेटी, तो इसके जो चेयरमैन थे तो वो थे राजेंद्र प्रसाद जी। फिर अगला देखिए कि स्टेट्स कमेटी के लिए यानी कि कमेटी फॉर निगोशिएटिंग स्टेट्स के लिए कौन निगोशिएट करेगा, तो इसके भी चेयरमैन थे जवाहरलाल नेहरू और स्टीयरिंग कमेटी के चेयरमैन थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और एक कमेटी जो आपका था जैसे कि इसमें था कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली किस तरीके से फंक्शन करेगा, तो इसके चेयरमैन थे जे बी मावलंकर, जो कि आपका अभी ऑप्शन पे उसमें दिया हुआ था, तो ये भी जो थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर थे। फिर अगला देखिए हाउस कमेटी के चेयरमैन थे बी पटाभी सीतारमैया। फिर अगला देखिए कि ऑर्डर ऑफ बिजनेस कमेटी, इसके चेयरमैन थे के एम मुंशी थे। तो यहाँ पे जितने भी इंपॉर्टेंट कमेटी और उनके चेयरमैन थे, तो ये लिस्ट हमने आपको दे दिया है। तो इस तरीके से आपसे अगर मान लीजिए कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है तो वो आप लोग इजीली कर सकते हैं। तो आपने अभी जैसे लिस्ट में देखा होगा तो उसमें से आपने देखा था कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी थे, सरदार पटेल जी भी थे और जी बी मावलंकर जी भी थे, लेकिन महात्मा गांधी थे कि ये जैसे कि ये मेंबर नहीं थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का, और मोहम्मद अली जिन्ना भी थे, वो भी नहीं थे इसके। तो ये दो चीज़ आपसे पूछा जा सकता है, तो आप लोग याद रखना। फिर अगला देखिए कि who was the president of the constituent assembly. अब यहाँ पे देखिए आपसे जैसे प्रेसिडेंट के बारे में पूछा गया है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का, तो इसमें आपसे ये चीज़ नहीं पूछा गया कि टेम्पररी बेसिस पे या फिर जो मतलब कि जो ओरिजिनल स्टार्टिंग में जो बने थे वो आपका इसमें नहीं दिया हुआ है, लेकिन इसमें सिर्फ प्रेसिडेंट का नाम दिया गया है। तो इसमें ऑप्शन में देखिए आपका दिया हुआ है, इसमें आपका दिया हुआ है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के बारे में। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे तो ये प्रेसिडेंट थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, लेकिन जो टेम्पररी बेसिस पे यानी कि इंटरिम चेयरमैन जो बनाया गया था इसका वो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को बनाया गया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का। तो आपको अगर क्वेश्चन में जैसे यहाँ पे अगर टेम्पररी बेसिस पे अगर पूछा जाता है यानी कि इंटरिम प्रेसिडेंट बोला जाता है तब आप लोग मार्क करते डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को, लेकिन ऐसे प्रेसिडेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली आपका रहेगा तो वो आपका डॉक्टर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आपका रहेगा। तो यानी कि राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी आपका हो जाएगा यहाँ पे। अब यहीं पे देखिए जैसे प्रेसिडेंट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का है, अगर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का अगर बात आता तो उस समय फर्स्ट प्रेसिडेंट भी थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। तो क्वेश्चन आप लोग ध्यान से देखना कि उसमें आपसे पूछा क्या जा रहा है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि the drafting of the constitution was completed on. तो यहाँ पे देखिए आपसे पूछा गया हुआ है कि जो ड्राफ्टिंग करने का जो कॉन्स्टिट्यूशन का था तो वो किस दिन कंप्लीट हुआ था। तो इसका देखिए राइट आंसर आपका हो जाएगा 26 नवंबर 1949। तो इस दिन जो है जो पूरी तरीके से ड्राफ्टिंग था करने का कॉन्स्टिट्यूशन का वो कंप्लीट हुआ था, यानी कि इस दिन पूरा लिखा जोखा करने का जो काम था वो पूरा कंप्लीट हुआ था। लेकिन जो फाइनली ये फोर्स में आता है अपना कॉन्स्टिट्यूशन तो वो 26 जनवरी 1950 को। तो इन दो डेट में आप लोग कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ पे सिर्फ ड्राफ्टिंग की बात कही गई थी वो कंप्लीट कब हुआ था तो वो 26 नवंबर 1949 को। फिर अगला क्वेश्चन देखिए कि who presided over the inaugural meeting of the constituent assembly of India. तो देखिए जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का जैसे कि जब फॉर्मेशन की गई थी तो उसका जब इनॉग्रल जो मीटिंग हुआ था यानी कि जो शुरुआत हुआ था जिस दिन, तो उस दिन कौन प्रेसिडेंट थे इसके, तो उस दिन देखिए डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को बनाया गया था सम्मान देने के लिए, क्योंकि ये मोस्ट सीनियर मोस्ट लीडर थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, लेकिन इसके बाद देखिए जब जो भी मीटिंग्स होते हैं, यानी कि जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का, तो उसमें जो प्रेसाइड किया गया था, तो यानी कि जो हेड थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। लेकिन क्यों जो शुरुआती दिन था वो उस दिन केवल डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी थे। और आप जानते हैं कि जो इनॉग्रल जो मीटिंग हुआ था तो वो दिसंबर नाइन नाइनटीन फोर्टी सिक्स को हुआ था न्यू दिल्ली में। तो ये सारा फैक्ट भी आप लोग याद रखना। तो यहाँ पे देखिए जो भी आपके इवोल्यूशन थे, इवोल्यूशन ऑफ INDIAN CONSTITUTION से रिलेटेड जो भी टॉपिक्स थे और जो भी क्वेश्चन इसमें पूछे गए थे तो वो हमने डिस्कस कर लिया। तो आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके जरूर बताना। और इसी तरीके से देखिए आपका आगे का क्लास जो है चलता रहेगा अब INDIAN POLITY का, और Physics का भी हम जो पैरेलली आपका स्टार्ट कर देंगे। CHEMISTRY का जैसे कि आपका फिनिश हो ही चुका है लगभग आपका वो, तो उसके बाद हम Physics का भी आपका स्टार्ट कर देंगे। तो आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना ताकि हमें मोटिवेशन मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।